हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को क्लास 10 के गणित का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि यह प्रश्न 2023, 2022 और 2020 में कई बार यह प्रश्न रिपीट हो चुका है। इस प्रश्न को आप देख के आप अपने बोर्ड के एग्ज़ाम में चार से छः नंबर पक्का कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये बोर्ड के एग्ज़ाम में चार से छः नंबर आने वाला है, तो इस प्रश्न को आप जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आप सभी को उन्हीं प्रश्नों को करा रहे हैं जो आपके board 2024 के लिए एक प्रकार का वायरल प्रश्न है। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस प्रश्न को आपको कैसे हल करना है, स्टेप बाय स्टेप सीखते चले जाइएगा। देखिए, आपका प्रश्न क्या है कि तीन काट ए बराबर चार हो तो जांचिए कि one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square है या नहीं, यानी कि दोनों पक्ष आपका बराबर है या नहीं, यही आपको सिद्ध करना है। अब देखिए, इस प्रकार के प्रश्न को आपको कैसे हल करना है बोर्ड के एग्जाम में। पहले यहाँ पे लिखिएगा हल। हल लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको कैसे करना है। यहाँ पे दिया है तीन काट ए बराबर चार। यहाँ से पहले काट ए का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए, काट ए बराबर आपको हो जाएगा, तीन को पक्षांतर करेंगे तो चार बटा के तीन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे फ्रेंड्स, पाइथागोरस प्रमेय लगा के पहले आप यहाँ पे क्या करेंगे कि तीन भुजा ज्ञात करेंगे। देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, पहले तो काट ए का फार्मूला लिखिए। देखिए काट ए का फार्मूला जब लिखेंगे तो आधार बटा के क्या होता है, आधार बटा के लंब होता है, ठीक है, ये फार्मूला होता है। यहाँ पे कितना मान दिया है, चार बटा के तीन। इसका मतलब हुआ कि आपका आधार कितना हुआ चार और लंब कितना हुआ तीन हो गया, ठीक है। अब यहाँ से कर्ण ज्ञात करेंगे। देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहाँ पे पहले आप समकोण त्रिभुज इस प्रकार से बनाइएगा। देखिए समकोण त्रिभुज बना लीजिए, ठीक। अब यहाँ पे देखिए क्या करते हैं कि इसको आधार ले लेते हैं। देखिए ये जब आधार है तो ये आपका क्या हो जाएगा, लंब होगा, और ये क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आधार कितना है, आधार चार है, लंब कितना है तीन, तो कर्ण ज्ञात कर लीजिए। तो कर्ण ज्ञात करना आप सभी को पता है कि कैसे ज्ञात कर करते हैं। देखिए यहाँ पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो पाइथागोरस प्रमेय फार्मूला क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। अब यहाँ पे देखिए कर्ण का स्क्वायर ज्ञात करना है तो कर्ण का स्क्वायर रहने दीजिए। आधार कितना दिया है, आधार आपका दिया है चार, तो चार का स्क्वायर कर लेंगे, प्लस लंब कितना दिया है तीन है, तो तीन का स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है।
देखिए चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, तो चार चौक को सोलह होगा और तीन का स्क्वायर तितली के नौ हो जाएगा, ठीक है। ये कर्ण का स्क्वायर यहाँ पे आया, ठीक है। यहाँ पे देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर हो जाएगा सोलह और नौ जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा पच्चीस। आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि आपको यहाँ से वर्ग हटाना है तो कैसे हटेगा, तो देखिए यहाँ पे लिखिए पहले कर्ण का स्क्वायर बराबर पच्चीस लिखिए, ठीक है, ये है। यहाँ से स्क्वायर हटाना है तो दोनों पक्षों को क्या करेंगे, यहाँ से वर्गमूल लेंगे, ठीक है, कर्ण ले लीजिए, जैसे ही कर्ण लेंगे यहाँ से कर्ण बाहर निकल जाएगा और पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है तो पाँच होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको पता चल गया कर्ण कितना है आपका, तो कर्ण आ गया पाँच, ठीक है, और आधार पता है चार और लंब पता है तीन। अब देखिए जो सिद्ध करना रहता है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, आपको इसमें टेन टेन यानी कास और साइन इन तीनों का मान पहले निकालना पड़ेगा। देखिए कैसे निकालेंगे आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे लिखिए टेन, टेन ए बराबर फार्मूला क्या होता है टेन का, लंब बटा के आधार होता है, क्या होता है लंब बटा के आधार, ठीक है। यहाँ से लंब देखिए कितना है, तो लंब आपका कितना है तीन है ना, तो लंब तीन है, आधार कितना है, आधार चार है, तो आधार चार कर लीजिए, टेन ए बराबर होगा तीन बटा के चार। यहाँ पे देखिए इसको भी सिद्ध करना है तो कास ए देखिए, तो कास ए पहले ज्ञात कर लीजिए, तो कास ए बराबर फार्मूला होता है आधार बटा के कर्ण होता है, आधार अपान कर्ण, ठीक है। यहाँ से आधार कितना है आपका, तो आधार चार है, देखिए आधार कितना है चार है, और कर्ण अभी निकाले हैं, देखिए कर्ण कितना निकाले पाँच, तो यहाँ पे बटा में पाँच कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद देखिए इसमें साइन भी है तो साइन भी निकालिए आप, तो साइन ए बराबर क्या हो जाएगा आपका, लंब बटा के कर्ण होगा, क्या होगा लंब बटा के कर्ण होगा, ठीक है। लंब कितना है आपका, तो लंब देखिए तीन है तो तीन कर लीजिए, कर्ण कितना है पाँच है तो पाँच कर लीजिए। फ्रेंड्स आपको फिर से बता दें कि बोर्ड के एग्जाम यदि सवाल आता है, और देखिए दिया भी है दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस और दो हज़ार बीस में कई बार रिपीट हो चुका है, और ये प्रश्न आएगा तो आपका छः नंबर का बोर्ड के एग्जाम में आता है, ठीक है। इस प्रश्न को आप ध्यान से देख के इसको समझ लीजिए। अब देखिए आपको जो सिद्ध करना है, देखिए सिद्ध क्या करना है, ये दोनों पक्ष आपको बराबर दिखाना है, तो चलिए यहाँ पे पहले लिख लीजिए क्या सिद्ध करना है। चलिए यहाँ लिखते हैं सवाल को और फिर सवाल हल करते हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या दिया है कि आपको सिद्ध करना है कि one minus tan square A upon सिद्ध करना है one plus tan square A बराबर क्या सिद्ध करना है, cos square A minus sine square A, ये सिद्ध करना है ना। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो मान दिया है मान रख लीजिए टेन ए का, देखिए यहाँ पे मान रखते हैं, मान रख के हल कीजिए। देखिए वन माइनस टेन ए की जगह कितना है तीन बटा के चार है ना, तो तीन बटा के चार का होल स्क्वायर बना लीजिए, Upon one plus tan A की जगह कितना है, तीन बटा के चार, तो तीन बटा के चार का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। यह बराबर है कास ए का मान कितना है, चार बटा के पाँच, तो चार बटा के पाँच है तो स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, माइनस साइन ए का मान तीन बटा के पाँच है तो तीन बटा के पाँच स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। इतना कर लीजिएगा आप। अब देखिए इसी को हल करके देखना है कि दोनों पक्ष का जो हल करेंगे मान बराबर आ रहा है कि नहीं, ठीक है। तो चलिए इसको हल करके देखते हैं कि दोनों मान बराबर आता है कि नहीं आता, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हल कीजिए, देखिए जैसे आप हल करते भिन्न का जोड़ घटाना, देखिए यहाँ पे एक है तो एक कर लीजिए, माइनस तीन बटा चार की स्क्वायर करेंगे तो तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर चार चौका सोलह हो जाएगा अपान। इसी तरह एक है तो एक रहने दीजिए, तीन का स्क्वायर तितली के नौ, चार का स्क्वायर चार चौका सोलह बराबर, यहाँ चार का स्क्वायर करेंगे चार चौका सोलह, पाँच का स्क्वायर पचास पच्चीस कर लीजिए, माइनस तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह, ठीक है। पाँच नहीं नीचे आ रहे हैं तो पचास पच्चीस हो गया, यहाँ पर कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कैसे हल करेंगे, यहाँ देखिए सोलह के एक में गुणा करेंगे कितना होगा, सोलह माइनस नौ बटा के सोलह, ठीक है, अपान। इसी तरह यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए हर में भी वही काम करेंगे, सोलह के एक में करेंगे सोलह प्लस नौ अपान, ये सोलह है तो सोलह कर लीजिए। यहाँ पे देखिए सोलह में से नौ घटाइए कितना बचेगा, सात और बटा के पच्चीस, ठीक है। इसलिए देखिए हर बराबर है तो अंश को घटा लिया जाता है, तो सोलह में से नौ घटा दीजिए, पच्चीस है तो पच्चीस कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, आपको ध्यान दीजिएगा, सिर्फ ध्यान देते रहिए और एक प्रैक्टिस कर लीजिएगा। सोलह में से नौ घटा, अंश में देखिए सोलह में से नौ घटाएं कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा अपान, ये सोलह है तो सोलह कर लीजिए इसके बटा में, ठीक है। अब देखिए सोलह में नौ जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, इसके बटा में कितना हो जाएगा आपका, ये सोलह है तो सोलह कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे, ये सात बटा के सोलह है तो सात बटा के सोलह लिखिए, और ये देखिए बटा के बटा रहता है तो गुणा का चिन्ह देता है, ये नीचे का पलट जाता है, आप सभी को पढ़ाएँ, बहुत बार पढ़ाएँ, तो सोलह बटा कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। और ये देखिए बटा बराबर दिया कितना है, ये बराबर दिया है सात बटा के पच्चीस दिया है, ठीक है, इसको लिख लीजिए। देखिए सोलह से सोलह कट गया आपका, तो बचेगा कितना, यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पे हो जाएगा सात बटा के पच्चीस बचेगा यहाँ से, और इधर देखिए कितना है, सात बटा के पच्चीस है, ठीक है। देखिए सात बटा के पच्चीस, सात बटा के पच्चीस, दोनों पक्ष में आपका क्या आ रहा है, बराबर आ रहा है ना, दोनों पक्ष में मान दोनों को हल किए तो सात बटा के पच्चीस, सात बटा के पच्चीस बराबर आ गया। और यही तब आपका जब बराबर होता है तो लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड लास्ट में लिख देते हैं। देखिए इस प्रकार से इस सवाल को आपको बोर्ड के एग्जाम में हल करना था। एक बार पूरा ऊपर से एक बार प्रश्न को पूरा देख लीजिए कि कैसे हल किए हैं और आप प्रैक्टिस कर लीजिए, देख लीजिए एक बार सवाल को ध्यान दीजिएगा कैसे करें, फिर त्रिभुज बनाना है, फिर इसके बाद आपको कर्ण पाइथागोरस प्रमेय लगा के कर्ण ज्ञात कर लेंगे। इसके बाद तीनों टेन ए कास ए साइन ए जो ज्ञात करना रहता है वो मान ज्ञात कर लेंगे। फिर यहाँ पे आपको जो सिद्ध करना रहेगा यहाँ पे मान रख के पूरा जैसे भिन्न का जोड़ घटाना हल करते उस तरह हल करके लास्ट में क्या करेंगे, लास्ट में इन दोनों पक्षों को जैसे ही ये दोनों पक्ष बराबर होगा वैसे ही आप लिख देंगे कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। जैसे ही लिखेंगे दोनों पक्ष आपको क्या हो जाएगा, बराबर। तो इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में सवाल को हल करना रहता है। ये बोर्ड के एग्जाम में चार नंबर या छः नंबर का प्रश्न आता है। ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुका है, आप सभी को बता चुके हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इसी प्रकार से प्रत्येक दिन दो चार प्रश्न आपको करा रहे हैं, उन सभी प्रश्नों को आप करते रहिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।